मित्रों, आप सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म में समय कालखंड को चार भागों में बांटा गया: सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग। अभी हम लोग कलयुग में जी रहे हैं। कलयुग यानी कि एक ऐसा युग जिसमें सभी मनुष्य मानसिक रूप से दुखी होंगे और धर्म का सिर्फ एक चौथाई अंश ही रह गया हो। आज चारों ओर अहंकार, प्रतिशोध, लालच और आतंक ही दिखाई देता है। पुराणों में कलयुग को मनुष्य के लिए श्राप के बराबर माना गया है। लेकिन मित्रों, क्या कभी आपने सोचा है कि कलयुग कब शुरू हुआ या फिर ये कि इस श्रापित युग का अंत कब होगा और उसके बाद कौन सा युग आएगा? तो आइए हम आपको आज की इस वीडियो में बताते हैं। नमस्कार मित्रों, Sanatan Tales पर आपका फिर से स्वागत है। लेकिन इससे पहले मित्रों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप भूल जाएंगे। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार युगों के परिवर्तन का यह बाईसवां चक्र चल रहा है। भागवत गीता में भी इस बात का वर्णन किया गया है। गीता के अनुसार परिवर्तन ही इस सृष्टि का नियम है। जैसे आत्मा एक शरीर को छोड़कर दूसरा शरीर धारण करती है, दिन के बाद रात होती है। जैसे ऋतु भी अपने निश्चित समय के साथ परिवर्तित होती है, ठीक उसी तरह एक निर्धारित कार्यक्रम के बाद इस सृष्टि में युग का परिवर्तन होना भी अटल सत्य है। ग्रंथों में कलयुग से जुड़ी एक कथा का वर्णन मिलता है, जिसके अनुसार एक दिन किसी ने भगवान विष्णु से पूछा, प्रभु अभी द्वापर युग चल रहा है और कालखंड के चक्र के अनुसार इसके बाद कलयुग आने वाला है, लेकिन मनुष्य उस नए युग को पहचानेगा कैसे? तब विष्णु जी ने कहा, जब दुनिया में पाप बढ़ जाएगा तब समझ लेना कि कलयुग शुरू हो चुका है। कलयुग की शुरुआत स्त्रियों के केशों से होगी। अभी जिन बालों को स्त्री का आभूषण माना जाता है, उन्हीं बालों को कलयुग की स्त्रियां कटवाना शुरू कर देंगी। किसी के भी बाल लंबे और काले दिखाई नहीं देंगे। संतान माता पिता से द्वेष रखेंगे। जिस दिन पुत्र पिता पर हाथ उठा देगा, उस दिन समझ लेना कि कलयुग शुरू हो चुका है। इतना ही नहीं, जब हर घर में कलह क्लेश होने लगेगा, लोग अपने ही घर में अपनों को मारने लगेंगे, तो समझ लेना कि कलयुग अपने चरम पर पहुंच चुका है। कोई रिश्ते नहीं रह जाएंगे। एक भाई दूसरे भाई का ही शत्रु बन जाएगा। शादी जैसा पवित्र रिश्ता भी अपवित्र हो जाएगा। किसी की भी शादीशुदा जिंदगी ठीक नहीं रहेगी। मनुष्य पुण्य कर्म छोड़कर दुराचार में फंस जाएंगे। पति पत्नी एक दूसरे से बेवफाई करेंगे और पराई स्त्री या पुरुष के साथ संबंध बनाएंगे। और फिर जब कलयुग हम सब पर हावी हो जाएगा, तब मैं, शिव और ब्रह्मा एक हो जाएंगे। इसके बाद हम तीनों मिलकर कलयुग का अंत कर देंगे और फिर एक नए युग की शुरुआत होगी, जहां सब कुछ फिर से सत्य होगा, जिसका नाम सतयुग होगा। पृथ्वी लोक पर फिर से धर्म का बोलबाला होगा। मनुष्य आर्थिक सुख की जगह मानसिक सुखों पर ध्यान देने लगेगा। मनुष्यों में एक दूसरे के लिए नफरत नहीं होगी। चारों तरफ प्रेम ही प्रेम होगा।
लोग पूजन कर्मकांड में फिर से विश्वास करेंगे। इस युग में लोगों का अपने शरीर पर पूर्ण नियंत्रण होगा। आत्मा के परमात्मा से मिल जाने से सभी सुखी होंगे, अर्थात सतयुग को इस दृष्टि का स्वर्ण युग कहा जाएगा। सतयुग की अवधि सत्रह लाख अट्ठाईस हजार वर्ष होगी। इस युग में मनुष्य की आयु चार हजार से दस हजार वर्ष होगी। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार कलयुग का काल चार लाख बत्तीस हजार साल लंबा है और अभी कलयुग का प्रथम चरण ही चल रहा है। माना जाता है कि कलयुग का प्रारंभ तीन हजार एक सौ दो ईसा पूर्व से हुआ था। इसका मतलब यह हुआ कि कलयुग के पाँच हजार एक सौ इक्कीस वर्ष बीत चुके हैं। परंतु मित्रों, कलयुग की चार लाख छब्बीस हजार आठ सौ अस्सी वर्ष अभी बाकी है और सतयुग में अभी बहुत ही लंबा समय है। तो क्यों ना हम मनुष्य अपने धर्म कर्म से कलयुग में ही सतयुग की तरह जीने का प्रयास करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत धन्यवाद। जय श्री हरि विष्णु।